कांचना मंडी जलाशय योजना में व्यापक भ्रष्टाचार, अर्जुन व कमल की चुप्पी। मध्य प्रदेश के सिवनी जिले की बरघाट विधानसभा क्षेत्र अंतर्गत आने वाले किसानों को सिंचाई हेतु पानी उपलब्ध कराने के लिए निर्मित कांचना मंडी जलाशय में ठेकेदारों व अधिकारियों ने जमकर भ्रष्टाचार किया था। इस मामले में पहले ही करोड़ों के घोटाले को लेकर अधिकारियों के खिलाफ जांच चल रही है। वहीं जल संसाधन विभाग के उच्च तकनीकी अमले को निलंबित भी किया जा चुका है। घटिया निर्माण की भेंट चढ़ी इस परियोजना का लाभ आज भी किसानों को नहीं मिल पा रहा है। गेहूं एवं चने सहित धान की फसल के लिए सिंचाई हेतु तो एक पानी तक अधिकारी उपलब्ध नहीं करा पा रहे हैं। जब भी लबालब भरे जलाशय से पानी की निकासी नहरों में की जाती है, उस दौरान नहरों का फूटना स्थायी समस्या बनकर रह गया है। विगत दिनों धान की फसल के लिए अंतिम सिंचाई करने हेतु जैसे ही नहर में पानी छोड़ा गया, अनेक स्थानों पर क्षतिग्रस्त क्षेत्र से पानी नहरों की बजाय किसानों के खेतों भर गया, जिससे धान की फसल डूब गई है। ऐसा नहीं है कि इस मामले की शिकायत क्षेत्रीय किसान जिला प्रशासन सहित वरिष्ठ अधिकारियों को नहीं कर पाए हैं। सैकड़ों बार लिखित शिकायत कर समस्या का स्थायी निदान करने के लिए जल संसाधन विकास विभाग से कार्यवाही करने का अनुरोध किया गया, लेकिन इस बार अधिकारी विधानसभा चुनाव की आचार संहिता को कारण बताकर अपनी जवाबदारियों से भाग रहे हैं, जबकि आयोग द्वारा अत्यावश्यक कार्यों को संपादित करने के लिए कोई भी प्रतिबंध नहीं लगाए गए हैं। कांचना मंडी जलाशय योजना में व्यापक इस समस्या को हल करने के लिए अनेक बार किसानों ने स्वयं के व्यय पर नहरों का सुधार कार्य किया, लेकिन स्थानीय कांग्रेस विधायक अर्जुन काकोडिया व भाजपा से घोषित उम्मीदवार कमल मर्सकोले ने क्षेत्र का दौरा कर किसानों का दर्द साझा करने तक का प्रयास न कर स्पष्ट कर दिया कि दोनों ही नेता किसानों के नाम पर केवल राजनीति करते हैं। प्रदेश में भाजपा की सरकार रही, लेकिन कभी भी कमल मंडी जलाशय योजना में हुए भ्रष्टाचार को लेकर मुख्यमंत्री का ध्यान आकर्षित नहीं करवाया। वहीं सड़क जाम कर आंदोलन करने के लिए पूरे प्रदेश में विख्यात काकोडिया ने भी अधिकारियों और ठेकेदार के खिलाफ कार्यवाही के लिए कोई जन आंदोलन नहीं किया। कांचना मंडी जलाशय निर्माण के दौरान जिन किसानों की जमीनें अधिग्रहित हुई थी, वे अब विधानसभा चुनाव के दौरान मतदान का बहिष्कार करने का मन बना चुके हैं। उनका कहना है कि वोट मांगने आए प्रत्याशियों से पहले इस मामले में चर्चा की जाएगी, नहीं तो सभी एकजुट होकर सत्रह नवंबर को होने वाले मतदान का बहिष्कार कर अपना विरोध प्रकट करेंगे।